It's a very serious issue that we are going to flag today in this press conference. आप जानते हैं कि विकास की विशय को किस प्रकार से प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी निरंतर आगे बढ़ाया है। कल भी उत्तर प्रदेश में, कानपूर में, मेट्रो के उद्गाटन के लिए प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोधी जी वहां मौजूद थे, रैली को संबोधित करने गए थे, एक बहुत ही भव्य और एतिहासिक रैली को उन्होंने कल संबोधित भी किया। आज अकबारों में उन विश्यों को लेकर कुछ गंभीर टिपणिया समाजवादी पार्टी पे हुई है। इस विश्यों को छापा है। जो भी अकबारों से हमें मिला है, मैं आप से साज़ा कर रहा हूँ, आप इस शर्यंत्र को समझ पाएंगे। आप सबने देखा होगा कि जब प्रधानमंत्री जी ने रैली को संबोधित किया, उससे ठीक पहले सोशियल मीडिया के माध्यम से एक वीडियो वाइरल हुआ। उस वीडियो में आप देख सकते हैं, भारतिय जनता पाटी की एक गाड़ी थी, एक कार थी जिसमें भारतिय जनता पाटी के पोस्टर लगे हुए थे, उसमें कुछ स्टिकर्स कमल के लगे हुए थे, और माननिय प्रधानमंत्री जी का भी एक पोस्टर गाड़ी के पीछे लगा हुआ था भाश्पा की गाड़ी के रूप में उस गाड़ी को सजाया गया था और बीच चुराहे में गाड़ी को रोक करके लाल टोपी पहने सपा के कारेकरता उस गाड़ी को तोड़ रहे थे उस गाड़ी के खिड़कियों को तोड़ दिया और उसकी आगजनी करने की कोशिश की गई ये सब हमने देखा है आपको जानके आश्चरी होगा कि इसके पीछे की सच्चाई कितना गंभीर है ये घटना जहां हुई है वो नौबस्ता हमीरपूर रोड है नौबस्ता हमीरपूर रोड कानपूर में और उसके बीच में स्थित बंबा चौराहा बंबा गारी पकड़ा गया है गारी को जलाने की कोशिश की गई है गारी को तोड़ी गई है और जो लोग ये तोड़फोर कर रहे थे इस गारी के साथ वो सपा च्छात्र सभा के राष्ट्रे सचिव भी बहां मौझूद थे सपा का समाजवादी पाटी की जो च्छात्र सभा है स्टूडन्स विंग है उस च्छात्र सभा के जो सचिव है सेकरिटरी है जिनका नाम अकबारों ने सचिन केशरवानी के रूप में लिखा है वो उस वीडियो में मौझूद थे ये पुलीस ने पता लगाया है तो सपा के कारेकरताओं ने गाड़ी तोड़ा बाद में जब CCTV फूटेज के माध्यम से और पुलीस लगा करके जाच की गई तो मालूम पड़ा कि दरसल ये जो गाड़ी थी ये भारती जनता पार्टी के किसी कारेकरता की गाड़ी नहीं थी ये गाड़ी भी समाजवादी पार्टी के ही कारेकरता की गाड़ी थी ये गाड़ी समाजवादी पार्टी के छात्र सभा के दूसरे नेता जिनका नाम अंकुर पटेल है ये उनकी गाड़ी थी और इस गाड़ी को कामोफलाज किया गया था इस गाड़ी को इस प्रकार से सजाया गया था मानो ये भारती जनता पाटी की गाड़ी है और इस गाड़ी को तोड़ा गया आगजनी की कोशिश की गई इसको चकना चूर कर दिया गया और इस वीडियो को शूट करके रैली के स्थान के पास इस प्रकार से हम हुरदंग मचा रहे हैं इस संदेश को सोशियल मीडिया के माध्यम से भेजा गया ताकि जो भारती जंता पार्टी के कारे करता हैं वो इसे देख करके बढ़क जाएंगे स्थानिय लोग इसे देख करक साथ इस प्रकार का एक शर्यंद्र रचा गया समाजवादी पाटी के छात्र सभाद्वारा उनके स्टूडन स्विंग द्वारा आप सोच सकते हैं आज जो आदर्निय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक सभा में कहा था लाल टोपी मतलब खत्रे की निशानी लाल इनी गाड़ी को भारती जंता पार्टी के रूप में सजाना और खुद उसे चकनाचूर कर देना और संदेश देना कि हम इस प्रकार से अगर आप विकास के साथ खड़े होगे तो हम इस प्रकार से आपको दोस्त कर देंगे यह काम कौन करता है ये काम माफिया करती है ये काम गुंडा राज वाले करते हैं कि अपने माफिया राज के दबदबा को स्थापित करने के लिए to establish the fear factor amongst the people you propagate such kind of videos and you announce your presence you advertise your presence ये और कुछ नहीं है ये advertisement है अपने गुंडा राज का समाजवादी पार्टी द्वारा और इसमें कोई दोमत नहीं है जिस प्रकार की माफिया राज समाजवादी पार्टी के समय में उत्तर प्रदेश ने और भारत ने देखा है जिस प्रकार की माफिया के डॉन्स के साथ समाजवादी पार्टी के लोग रहे हैं स्वभाविक हैं यही उनका असली चरित रहें अगबारों में यह भी छता है कि यह जो छेत रहे नौबस्ता हमीरपूर रोड वो एक मुस्लिम बहुले छेत रहें वहां इस प्रकार से गुंड़ई करके आप दंगा भढ़कानी की कोशिश करते हैं स्वभाविक रूप से आप चाहते थे वहा और आप उंगली उठाएं किंतु भारतिय जंता पार्टी के हमारे कारेकरताओं के संयम को देखे हमारा एक ही धे है सबका साथ सबका विश्वास सबका विकास सबका प्रयास हमारे कारेकरताओं ने एक ही धे के साथ हम आगे बढ़े हम इस उकसाने में नहीं आए किंतु आ देखिए, मुझे संजे जी ने लिखके भी दिया है, महत्वपूर्ण विशय है, जहां तक उत्तरप्रदेश का सवाल है, इस पूरे विशय पे वो अपने विकास की राजनीती को आगे लेके जा रहे थे, वहीं उत्तरप्रदेश में गरीबों के साथ इस प्रकार का खिलवार करना, उनके पैसे को राजनीती में लगाना यही समाजवादी पाटी कर रही है, मालेगाओं के विशय में जो आपने कहा है, बहुत ही गंबीर विशय है, कल न्यूस के माध्यम से उस शडियंतर का खुलासा हुआ है, आप सोच सकते हैं, हिंदूों के प्रती, कॉंग्रेस पाटी के मन में, कॉंग्रेस पाटी के मस्तिस्क में, किस प्रकार की घ्रना रही होगी, यह शडियंतर कितना बढ़ा रहा होगा, कि इतने वर्षों बाद भी परत दर परत, शडियंतर के पत्ते खुल रहे हैं, that the conspiracy is still unfolding, speaks about the humongous nature of the conspiracy itself, conspiracy against the Hindus, हिंदूों के खिलाफ शडियंतर, आप सोच के देखिए, साधू संतों को, मठों को, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को, बदनाम करने के लिए, भगवा को बदनाम करने के लिए, किसी भी हद तक जाएंगे, जूटी बाते फैलाएंगे लोगों को प्रताडित करके टॉर्चर करके उनसे जूटी बाते कहलवाएंगे इस प्रकार का ये साजिश था इसमें कोई शक नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी आरंब से ही किस प्रकार हिंदूओं को अपमानित कर सके वरना आप याद करिए 2019 में राहूल गांधी ने अमरिका के दूट से बात करते हुए अमबेजडर अफ अमेरिका से बात करते हुए विकिलिक्स में विशे सामने आया था राहूल गांधी ने कहा था कि जो हिंदू आतंकवाद है वो ज़्यादा भयावा है यह भारतिये जंता पार्टी की तरफ इंगित करते हुए और भगवा की तरफ इंगित करते हुए हिंदूों को बदनाम करने की कोशिश करते हुए राहूल गांधी और उनकी टीम ने किया है स्वभाविक रूप से यह आधकल जो हिंदु और हिंदुत्यों पे रोज राभुल गांधी बोलते हैं यह जो यह जो एक양ज ड्राइफ करने की कोशिश कर रहे है एकतनी 트래도 कोशिश कर रहे हैं एक अलगाववात की राजनिति लाने की हिंदूों के बीच प्रयास कर रहे राहूल गांदी यह अनायास ही नहीं है हिंदुओं के उपर कुठारागात करना यही धे कॉंग्रस पार्टी का है अभी पंजाब के हमारे कुछ बहुत महत्तुपूर्ण विश्यों पर आधर्निय मंत्री जी भी आपके समक्षों होंगे आप अवश्य उनसे पूछेंगे दीपक नियुदिन्या प्रियांका गांदी जी को भी वीडियो देखना चाहिए आप से कुछ दिनों पहले उन्होंने लड़की हूँ लड़ सकती हूँ का एक मैराथन कराया था उस मैराथन में भी हमारी जो बच्चियां है उत्तरप्रदेश की वह अभी मोदी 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 किनारे लगा रहे थे देखिए राजनिती करने का प्रयास हर कोई करेगा सबको माटने की कोशिस हर कोई करेगा जूटे आकडों का सहारा लेने का प्रयास प्रियंका जी की पाटी हमेशा करती रहती है और ये जो चैनात्मक राजनीती है सिलेक्टिव राजनीती जिसमें राजस्थान में किस प्रकार से दलितों के ऊपर अत्याचार हो रहे हैं महिलाओं के उपर अत्याचार हो रहे हैं आए दिन उसके वीडियो हम सोशेल मीडिया के माध्यम से देखते रहते हैं मगर एक दिन भी उनके उपर चर्चा ना करना और जूक्ठे आकडों के माध्यम से भारतिय जनता पार्टी की विकास की राजनीती को अपमानित और बदनाम करने का प्रयास करना यही काम प्रियंकाजी करती है यह अंतिन सवाल है क्योंकि फिर दो बजे हम मिलने वाले हैं टाइमस नाव नौभारत से अमित दो बजे सवाल होगा है बहुत बहुत धन्नावाद